हेलो एवरीवन, आज मैं इस वीडियो में aldehyde, ketone and carboxylic acid का कुछ क्वेश्चन डिस्कस करूंगी, एनसीईआरटी के इंटेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, तो इसमें है स्ट्रक्चर बताना है हमको, फॉलोइंग कंपाउंड जो दिया हुआ है नेमिंग उसका हमको स्ट्रक्चर बताना है। तो यह है अल्फा मिथॉक्सी प्रोपिनल डिहाइड, तो इसमें हमको इसका स्ट्रक्चर बताना है। तो पहले तो आप समझ जाइए कि ये तीन कार्बन का चेन है, जहां प्रॉप आया है वो तीन कार्बन का चेन है। ठीक है, ये aldehyde ग्रुप हो गया, और यहाँ जो ये मिथॉक्सी है ना, ये कहा अल्फा पोजीशन पर, और मिथॉक्सी किस फंक्शनल ग्रुप से है, ईथर। मिथॉक्सी जो है ईथर फंक्शनल ग्रुप का है। ठीक है, तो इसका स्ट्रक्चर पहले तीन कार्बन का चेन हो गया, फिर इसमें अल्डिहाइडिक ग्रुप को ऐड कर दिए और अल्फा पोजीशन पे मिथॉक्सी को हमको ऐड करना है। तो ये हो गया इस कार्बन से जो ये अटैच्ड है, ये हो गया अल्फा पोजीशन जिसपे कि हम मिथॉक्सी को ऐड कर दिए। ठीक है, तो ये पूरा स्ट्रक्चर हो गया अल्फा मिथॉक्सी प्रोपिनल डिहाइड। ठीक है, ये हो गया अल्फा मिथॉक्सी प्रोपिनल aldehyde का स्ट्रक्चर। ठीक है, और आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में, तो वो है थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटानल। तो ये जो है ब्यूटानल, ब्यूट का मतलब आपको क्या समझते हैं, चार, चार कार्बन का चेन है, और क्या है अल्डिहाइडिक ग्रुप। और ये जो हाइड्रोक्सी होता है ना, ये क्या होता है ना कि जब हम प्रीफिक्स अल्कोहल, अल्कोहल को जब प्रीफिक्स के रूप में यूज करते हैं ना, तो जो वर्ड यूज होता है अल्कोहल के लिए वो है हाइड्रोक्सी। तो ये अल्कोहल के, अल्कोहल को हम प्रीफिक्स के रूप में यूज करते हैं तो उस वर्ड को बोलते हैं हाइड्रोक्सी। ठीक है, तो यहाँ थर्ड पोजीशन पे क्या है, हाइड्रोक्सी। तो इसका हमको स्ट्रक्चर बनाना है, तो पहले चार कार्बन का चेन, मतलब C H three C H C H two C, और अल्डिहाइडिक ग्रुप यहाँ पर ऐड है, तो क्या हो जाएगा डबल बॉन्ड ओ एच, ये आपका अल्डिहाइडिक ग्रुप हो गया। और थर्ड पोजीशन पे हाइड्रोक्सी है, ठीक है, ओ एच। देखिए ये हो गया वन टू थ्री फोर, ये हो गया थर्ड पोजीशन पे क्या हो गया हाइड्रोक्सी। ठीक है, ये हो गया पूरा स्ट्रक्चर थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटानल का, ब्यूटानल अल्डिहाइडिक ग्रुप हो गया, थर्ड पोजीशन पे हाइड्रोक्सी को ऐड कर दिए और चार कार्बन का चेन हो गया, तो ये हो गया थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटानल का स्ट्रक्चर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे, टू हाइड्रोक्सी साइक्लोपेंटेन कार्बल्डिहाइड। तो इसमें साइक्लोपेंटेन बोल दिया, मतलब कि क्या आपको पांच कार्बन का चेन, मतलब कि फाइव मेंबर क्लोज्ड रिंग, ठीक है, तो यहाँ ये हो गया। उसके बाद बोल रहा है ना सेकेंड पोजीशन पर हाइड्रोक्सी और कार्बल्डिहाइड है ये यहाँ, तो कार्बल्डिहाइड को हम यहाँ ऐड कर देते हैं सी एच ओ, और सेकेंड पोजीशन पर क्या हो गया हाइड्रोक्सी। और हाइड्रोक्सी हम बताए थे आपको प्रीफिक्स के रूप में जब अल्कोहल को यूज करते हैं तो वो ही होता है, उसके लिए जो वर्ड यूज होता है हाइड्रोक्सी, ठीक है। ये हो गया आपका टू हाइड्रोक्सी साइक्लोपेंटेन कार्बल्डिहाइड का स्ट्रक्चर। अब आते हैं फोर ऑक्सोपेंटानल, ठीक है। अब किस पे आते हैं, फोर ऑक्सोपेंटानल। तो इसमें क्या है कि जब यहाँ क्या बोल रहा है, ये तो आप जान गए कि एल्डिहाइडिक ग्रुप है, ये पेंट मीन्स पांच कार्बन का चेन हो गया, ठीक है, क्या हो गया पांच कार्बन का चेन, और फोर्थ पोजीशन पे ऑक्सो लगा है। तो ये ऑक्सो क्या होता है, क्या आपको पता है ऑक्सो क्या होता है? तो पहले हम स्ट्रक्चर बना लेते हैं, उसके बाद फिर आपको बताते हैं कि ये ऑक्सो क्या होता है। ये सी हो गया, फिर सी एस टू हो गया, सी एस टू हो गया, सी डबल बॉन्ड ओ और डबल बॉन्ड ओ हो गया, और यहाँ पे एच ऐड हो गया, तो ये हो गया आपका ऑक्सोपेंटेनॉल का स्ट्रक्चर। ये ऑक्सो जो होता है ना, जब हम लोग कीटोनिक ग्रुप को प्रीफिक्स के रूप में यूज करते हैं ना, तो जो वर्ड आता है वो ऑक्सो होता है। कीटोनिक ग्रुप को जब हम प्रीफिक्स के रूप में यूज करते हैं तो क्या होता है, ऑक्सो, ठीक है। तो ये हो गया ऑक्सोपेंटानल का स्ट्रक्चर। क्वेश्चन नंबर फाइव जिसमें डाइसेक Butyl ketone, तो ये डाइसेक Butyl ketone जो बोल रहा है ना, तो यहाँ तो ये कीटोन हो गया, जो आपको पता लग रहा है कि कीटोनिक ग्रुप है, ये कीटोन है। तो सबसे पहले इसको हम क्या करते हैं, कीटोन का स्ट्रक्चर बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ बोल रहा है ना डाइसेक Butyl, डाई मतलब दो हो गया, सेक Butyl मतलब सेकेंड पोजीशन पे चार कार्बन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, C H, C H two, C H three, और यहाँ हो जाएगा सी एच थ्री, फिर यहाँ भी हो जाएगा सी एच, यहाँ हो जाएगा सी एच टू, यहाँ हो जाएगा सी एच थ्री और यहाँ सी एच थ्री। ये टोटल स्ट्रक्चर हो गया डाइसेक Butyl ketone का, ठीक है। फो-, आ, क्या बोल रहा है, Butyl हो गया चार स्ट्रक्चर, ठीक है, और चार structure di sec butyl second position पे, एक ये हो गया और ये ये हो गया। तो अगला लास्ट क्वेश्चन है फोर फ्लोरो एसीटोफेनॉन। तो एसीटोफेनॉन का जो स्ट्रक्चर होता है, पहले हम देखते हैं एसीटोफेनॉन का स्ट्रक्चर। तो पहले एक बेंजीन रिंग बनाते हैं, क्या बेंजीन रिंग, ठीक है। ये हो गया क्या सॉरी यहाँ और ये नहीं, यहाँ पे बेंजीन रिंग हो गया ये। इसमें हम क्या ऐड कर देंगे, C double bond O C H three, और बोल रहा फोर्थ पोजीशन पे क्या ऐड करना, फ्लोरो। तो वन टू थ्री फोर, ये आ गया फोर्थ पोजीशन, तो यहाँ हम ऐड कर देते हैं फ्लोरो, ठीक है। तो ये हो गया फोर फ्लोरो एसीटोफेनोन का स्ट्रक्चर। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you.